रक्षा मंत्राले ने CBI और ED को UPS सरकार के कारेकाल में हुए MBR विमान सौधे की जांच करने का आदेश दिया है सुत्रों के मुताबिक MBR विमान सौधे का आरोब बेहत गंभीर है इसलिए CBI के सासाद ED को भी जांच करने को कहा गया है रक्षा मंत्री मनोहर परिकर ने इस हफ्ते की शुरुवात में कहा था कि अगर इसमें आपराधिक पहलू हुए तो जांच CBI करेगी मंत्राले इसकी जांच नहीं करता परिकर ने यह भी कहा था कि अगर यह मसला केवल प्रक्रिया से जुड़ा है तो रक्षा मंत्राले आंट्रिक जांच कर सकता है आपको बता दे कि 2008 में तलतकालिन UPS सरकार के दोरान ब्राजिल की एक कंपनी की ओर से MBR एरक्राप्ट बनाने की डील हुई थी 20.8 करोन डॉलर का यह सौधा विमान निर्माता MBR और रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के बीच हुआ था करार के तहट पहला एरक्राप भारत को 2011 में मिला और 62 एरक्राप 2013 में मिले इसमें रिश्वत का मामना तब सामने आया जब USA के कानून विभाग ने अलग-अलग देशों में MBR के साथ हुई डील की जांस शुरू की दरसल मीडिया में इस तरह की खबरे आ रही थी कि एक बिचौलिय के माध्यम से इस डील के एवज में भारत को घुस दी गई थी करार में शक के बाद 2010 से ही अमेरिका MBR के खिलाप जाच कर रहा है इसमें भारत और सौधी अरब समेत आठ देशों के साथ MBR की डील को शामिल किया गया है ततकारिन यूपियस सरकार पहले से ही अगस्ता डील के मामले में निशाने पर है और अब इस सौधे में हुई गड़बडियों से कॉंग्रेस की मुश्किले बढ़ सकती है देखते रिये डीवी लाइए